असलाव लेकुम आप देख रहे हैं अप्लाइंसिस किंग और आज मैं आप लोगों के सामने जनाब ये दो मोटरे लेकर आया हूं और ये मोटरे दो ऐसी क्यों है अचा लोग डॉंकी पॉम के ऊपर लगाते हैं में लाइन से पानी खेशना होता है ये मोटर लगी विए और आप टोड़ा सा रुज Thousand इस मोटर का आगे तो इस मोटर में और डॉंकी पॉम में बुन्याजी तोरपर फर्ख क्या है और इसको क्या कहते हैं और इसको क्या कहते हैं जनद ब्लैक वाली उसका नाम क्या है वो कैसे استعمال होती है उसका प्रेशर क्या है वो कितने एंपेर पे चलती है और जो नो इसकी पीड गैसी होती हिसे सब जानेंगे हम सबस् करेंगे और साथ साथ मैं आपको यह भी बताओं कि इसकी कीमत क्था होगी और यही वही चीज है मेil लाइन से पानी केसने के लिए मगर इसकी स्पीड क्या है और दोनों में फर्क क्या है दोनों कितनी बिजली की कंजम्शन करते हैं कितना पानी पेकते हैं अगर 12 गंटे का पानी है तो क्या ये 6 गंटे में पेकते हैं क्या ये 12 गंटे का पानी ये भी 6 गंटे में पेकते हैं कि दोनों का फर्क क्या है और किस तरीकसे यह दोनों मोटर चलती है तो आई इन से बात करते हैं और इन से पूछते हैं Jubilize जनाब यह बहुत काम्याब मोटर है चलें बात करते हैं सालेक। वालेकुम सलाम सबसे पहले तो मुझे बताइए कि आपका नाम क्या है और इन मोटरों का नाम क्या है मेरा नाम सरदार मुहमद है और जो यह पहला मोटर रखा हुए आपके सामने यह 1450 चकर रहे हैं यह डूंकी पॉंप में लगते हैं अगर बेरिंग वाला आपके पास हो तो यह तक्रिबन 500-400 फिट से दूर से पानी की चाहिए सेक्शन करेगा और यह वाला जोने डिवेल होत यह 25 फिट से काम करेगा तब ही काम करेगा जो लैंड में पानी हो इसको मुझे पानी चाहिए होता है सेक्शन इतके पाइदार नहीं है जैसा इसके बदले पर अपना डूंकी पंप है डूंकी पंप जो नहों तक रिपन 400-500 फिट से लैंड में पानी होगा तो लाजमी की इससे ज्यादा बेहतर जो नहीं डूंकी पंप आले और इसमें सोलर वाला सिस्टम भी आया हुए लेकिन आपको पता है कि सोलर का डौप यह बनता है कि जनाब इसके बारे में यह जो पंप सेक्शन पंप इसके बारे में का जा रहा है कि एक तो बिजली कम खेचता है इसका प्रेशर बहुत तेज होता है क्या यह सच है असल में बिजली जो है जो है बिजली इसके और दुनों के पिछे कोई झाया कोई फ़रक नहीं यह यह बहुत जर रहा हो रहे हैं यह आहिके इसमें जो है जाएसे बात हैる सैना बूंकी बallahi पिद्ट यह Cले सितलिया। तो क्याहिएicing नहीं है कि हमने दीय कि द सय तार आप यह वक Sugya कर दोन्क की टो पॉम्प कामीद है के लोग ले रहे हैं उनको मसाइल का सामना यह तकाण मैं यह मẫn इसकान आश परफोर का फेस दोकां होते लिए तकान अपर रखागा दोकां यह कि हर जो मशिनरी होता है उसमें डॉंकी कार सामान मिल जाता है प्लेट हो गया वाल हो गया बोकी हो गया सब मिल जाता है इसका सामान हर दुकान पे नहीं मिलता अचहा साथ ही ये भी जाना जाऊँगा एक तो इसकी इसकी खाएब्ध के हमाले से मुझे बताएगा कि इन दोनों गी मुकम्ल ढूंखी प्यात होती है और इसकी क्या की खाएब्ध है साथ ही ये भी बताएगा कि अगर कोई ले रहा है तो पाइदारी के इसाब से ये ज्यादा बेतर है सेक्शन पंप या डॉंकी पंप हमारी रिया पे जो नहीं है हमारा सब पके बंगलोज हैं यहां पर जो नहीं यह जो नहीं पहले जो था अच्छे 10-15 साल पहले यह कामयाब हो सकता था क्योंकि अबादी कम था पानी ज्यादा था लैनों में अभी अबादी बढ़ गया हमारी इस सिरिया पे जो में ट्रेवल में यह कामयाब नहीं है लोग ज्यादा तर जो नहीं यह लेके जाता है डॉंकी पंप क्योंकि पानी का मसला ज्यादा है पानी क की हुकमत ने इसका रेट जो ने बिलकुल एक जगे पर रुक नहीं रहे जैसे मैं अभी आपको यह दिया तो फर्स करो दस आजार रुपे का सेट दे दूँ जब मैं मार्किट जाओंगा तो साड़े दस क्यारा का होगा तो रेट के जो ना भी कलफों पता नहीं कि अभी क्य कि अभी इसमें एक आता है सवाक आता है अलका और बाहरी आता है जब शुरू शुरू में ता आपको तो बहुत कम था अभी तो रेट इस तरह कहें कि अभी जो इसका नए रेट आयो है सेक्शन पंप का जो टॉंकी पंप कहलाते है उसका अभी रेट जो चल रहा है 21,000-22, 20,000 चल रहे हैं और यह जो डिवेल आ रहे हैं इसका पहले रेट बहुत कम था अभी डबल हो गया दुगना हो गया समझ लिए 12,000-13,000 रपे कही ऑल अस्टेट मिल जाता है जी जो आज की प्रेज है अब आफ़ते बाद पता नहीं से कितर रेट हो मजीद बढ़े इसका तक उपर में 2022 से एक साल गरिंटी मोटर को होता है और तीन में अपम की है अच्छा चलें सही है यह तो मैंने जाना कि वही इसमें और इसमें बन्यादी तोर पर फरक क्या है और कराची के साब से आप कहरें के यह जो है सक्षन पंप फ्लॉप है और जो डॉंकी पंप है बन्या लोग इसको लेके जा रहे हैं और बहुत ज्यादाद में लोग इसको खरीद रहे हैं डॉंकी पंप को लोग जो ना वो कम खरीद रहे हैं मतलब इसकी जो है खरीद कम हो गई है क्यमत की वज़ा है या कॉलिटी की वज़ा है और अगर कॉलिटी की वज़ा नहीं है तो जो वो इसके ओपर जैसे लिखा हुआ है नाम ही काफी है यह क्या पाकिस्तान में इसंबल हो रही है जापानी मशीन है इसके बारे में कुछ बताईगे यह अगला पप्म जो है ना यह शेर्शाद से भी आता है यह लाट की साब आता है इसमें कोई खराइबी और आभी होता है त है नगे फेक्टन मतखिला है इसके देदी तो और ऊपटने और पनजाब पनजाब पनजाब्हें वह चानल वह तो कि पटनके बड़ी बार पेक्टन लैपर यह लेपर पहलों जी क्या वेड़ाइभाए यह लिए जर्व बंगा अप अगर आ斯 मोतर सीधा आदिघ बहुत आसान अगर मैं देखने वालों को बता दूं तो जनाब सक्षन पंप जो है वो गाड़ियां दोने के लिए लॉन में पानी डालने के लिए सही दिवारों पर तराई करने के लिए सही इन चीजों के लिए तो यह आप सक्षन पंप ले लें और इस्तमाल करें मगर जब उपर चड़ानी की मोटर है तो बिल्कुल इस यह यह डॉंकी पंप इतने सारे डॉंकी पंप रखे में सही यह आप डॉंकी पंप यहां से ले जाबी सकते हैं इस जगह का आइडरेज भी मैं आपको बताऊंगा तो यहां पर हर खिसम की विराइटी आपको मिल जाएगी सह है तो डॉंकी पंप में और बुन्यादी तौर पर जो सक्षन पंप उसमें आपको फर्ख पता चलिया होगा कि आपको कौन सी चीज लेनी चाहिए और क्यूंकि मैं अपने घर के लिए ले रहा हूं तो यकीनी तौर पर मैं आपको वह चीज बताऊंगा जो मैं अपने घर क प्रोफषाड पानी नहीं आ रहा है और खाली यह सर्वावव कर जायगा चलता रहेगा और अगर इसमें पानीए च्राइब चलता साथ मिनट दस मिनट तो शाफ तूट जाई है और पिर उसके बाद अल्ला खहर सलय या नहीं कि आपको और इजाफी पैसे देने पड़ेंगे बिजली की कंजम्शन के हवाले से भी हमें पदल चलिए के बिजली की कंजम्शन कैसी है दोनों की बराबर यह तकरीबन और सब्सक्राइब कोशिश करता हूं अगर यहां पर होंगी मौजूद तो यह देखें जराब एक चीज यह रखी हुए यह मुक्तलिफ शकल का है और इसका सिलसिला यह कि यह भी सुक्शन पंप है और यह भी शेर्शा बगरा और बिसिकलिए जहाजों में फिट होते हैं यह सब्सक्राइब को समझते हैं जनाब के कोई तोप चीज आ गई है वहां पर समंदर का पानी होता रहता है तो हमको पता नहीं चलता है मशीन को भी पता नहीं चलता है वह चलती रहती है यह उसके लिए दूसरे पानी ज़रूरी है तो जनाब यह वह बनियादी तौर पे मोटर के बारे में ढंकी पंफ और सीक्षिन पंफ के बारे में सारी तफ़सिल और आपको पांदा चल गयी है और आप जो है वह वह क्योंकियों के वह बुक्छ अपरोच आपना फ़ादें सारी रिसर्च के बाद तो आप यह यकीनी को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए अप्लाइंस इसकेंग